है आपका, यदि किसी सांकेतिक भाषा में शुभम को T V C I B N लिखा जाता है तो सत्यम को उसी भाषा में कैसे लिखा जाएगा, ये आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले हम देखते हैं जो आपका शुभम है S U B H A M, ये स्पेलिंग आपको गिवन है। इसको क्या लिखा गया है, T V C I B N लिखा हुआ है। इस प्रकार से ये जो letter series है उसको इस प्रकार से हमने लिख दिया है। तो एस से हमें टी पर जाना है तो एक स्थान आगे जाना पड़ेगा, एस के बाद आपका टी आता है। इसी प्रकार से यू से आपको वी पर जाना है तो एक स्थान आगे जाना पड़ेगा। इसी प्रकार बी से सी पर जाना है तो एक स्थान आगे जाना पड़ेगा। इसी प्रकार एच से आई पर जाना है तो एक स्थान आगे जाना पड़ेगा। इसी प्रकार ए से बी पर जाना है तो एक स्थान आगे जाना पड़ेगा। इसी प्रकार एम से एन पर जाना है तो एक स्थान आगे जाना पड़ेगा। मतलब पहले लेटर और जो सेकंड जो लेटर है सेकंड सीरीज का, उसमें एक स्थान अगर आगे बढ़ते जाएं तो हमें नेक्स्ट वाली letter series यहाँ पर मिल जाती है। सिमिलर हमें जो शब्द है S A T Y A M, Satyam में भी हमें एक एक लेटर आगे बढ़ेंगे तो वन वन लेटर आगे बढ़ते हैं तो एस के बाद क्या आता है, टी आता है, ए के बाद बी आता है, टी के बाद में क्या आता है, यू आता है, वाई के बाद में जेड आता है, ए के बाद बी आता है और एम के बाद एन आता है। तो आपका नया जो कोड है वो क्या बन गया, T B U Z B N, T B U Z B N बन गया, जो कि आपको ऑप्शन नंबर डी में गिवन है। तो डी हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन है आपका, और रिक्त स्थान पर कौन सा पद आएगा, ये आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना है दी गई letter series में। तो यहाँ पर आपके लेटर गिवन है B E H K N Q T W Z और उसके आगे खाली स्थान है। इस खाली स्थान में दिए गए चार ऑप्शन में से कौन से letter series आएगी वो आपको यहाँ पर फाइंड आउट करनी है। तो सबसे पहले हम देखते हैं आपका लेटर लिखे गए हैं बी ई एच लिखा गया है, उससे हम देखते हैं के एन क्यू कैसे आया। तो बी आपका कितने नंबर पे आता है, दो नंबर पे आता है। ई आपका कितने नंबर पे आता है, पाँच नंबर पे आता है। एच आपका आठ नंबर पे आता है।
जबकि के आपका ग्यारह नंबर पे आता है, एन आपका चौदह नंबर पे आता है और क्यू आपका सत्रह नंबर पे आता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं बी से आपको कहाँ जाना है, के पर जाना है। अगर दो से हमें ग्यारह पर जाएंगे तो दो में हमें कितने लेटर जोड़ने पड़ेंगे, यहाँ पर नौ लेटर जोड़ने पड़ेंगे। इसी प्रकार ई से आपको एन पर जाना है तो ई आपका पाँच पर है, पाँच से आपको चौदह पर जाना है तो यहाँ पर भी नौ लेटर जोड़ने पड़ेंगे। इसी प्रकार एच आपका आठ पे है, आठ से आपको सत्रह पे जाना है तो यहाँ पर भी आपके नौ लेटर जोड़ने पड़ेंगे। आगे हम देखते हैं कि जो है आपका वो ग्यारह पे है, एन चौदह पे है और क्यू आपका सत्रह पे है। इसी प्रकार टी आपका बीस पे है, डब्लू आपका तेईस पे है और जेड आपका छब्बीस पे है। तो ग्यारह से हम बीस पर जाएंगे तो यहाँ पर नौ लेटर जोड़ेंगे के से टी पर। इसी प्रकार चौदह से हमें तेईस पर जाएंगे, एन से हम डब्लू पर जाएंगे तो यहाँ पर भी हम नौ लेटर जोड़ेंगे। इसी प्रकार क्यू से हम जेड पर जाएंगे तो सत्रह से हम छब्बीस पर जाएंगे तो यहाँ पर भी नौ लेटर जोड़ेंगे। तो इसी प्रकार टी डब्लू जेड से आपको नौ नौ लेटर जोड़ते हुए आगे बढ़ना है। तो सब में यहाँ पर नौ नौ लेटर जोड़ेंगे तो आपका टी आपका बीस पे आता है, डब्लू आपका तेईस पर आता है और जेड आपका छब्बीस पे आता है। तो टी से हमें नौ लेटर जोड़ेंगे तो सबसे पहले हमें छः लेटर जोड़ेंगे तो जेड पर पहुंच जाएंगे और जेड से हमें ए बी सी कहाँ पहुंचेंगे, सी पर पहुंच जाएंगे। इसी प्रकार तेईस में हमें नौ लेटर ऐड करेंगे तो सबसे पहले हमें तीन लेटर ऐड करेंगे तो हम जेड पर पहुंच जाएंगे और उसके बाद में छः लेटर और जोड़ेंगे तो आप कहाँ पहुंच जाओगे, एफ पर पहुंच जाओगे। इसी प्रकार जेड में हमें नौ लेटर ऐड करेंगे तो हम कहाँ पहुंच जाएंगे, आई पर पहुंच जाएंगे। तो आपका यहाँ पर जो फॉर्मेट है वो बन गया है सी एफ आई बन गया है, जो कि आपको ऑप्शन नंबर टू में गिवन है, तो ऑप्शन नंबर टू हमारा इस क्वेश्चन का आंसर ही हो जाएगा।
हेलो स्टूडेंट्स, आपको एक number series का क्वेश्चन गिवन है जिसमें संख्या हैं टू, थ्री, टेन, फिफ्टीन और ट्वेंटी सिक्स। उसके बाद में आपको एक क्वेश्चन मार्क गिवन है जहां पर कौन सी संख्या आएगी ये आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो इसे कैसे सोल्व करेंगे, तो सबसे पहले हम देख पा रहे हैं टू से हमें थ्री पर पहुंचना है। अगर मैं दो का स्क्वायर कर दूं और इसमें से एक घटा दूं तो हम थ्री पर पहुंच जाएंगे। इसी प्रकार से हमें थ्री से टेन पर पहुंचना है। अगर मैं थ्री का स्क्वायर कर दूं और इसमें वन जोड़ दूं तो तीन त्रिका नौ प्लस एक कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। इसी प्रकार से हम आगे देख पा रहे हैं हमें टेन से पंद्रह पर पहुंचना है। तो मैं क्या कर सकता हूं, तो यहाँ पर मैं चार का स्क्वायर कर सकता हूँ और माइनस वन कर सकता हूँ। इसी प्रकार से हमें पंद्रह से हमें कितने पर पहुँचना है, छब्बीस पर पहुँचना है। तो यहाँ पर मैं पाँच का स्क्वायर कर सकता हूँ प्लस वन कर सकता हूँ। तो पचम पच्चीस और एक कितना हो जाएगा, छब्बीस हो जाएगा। और क्वेश्चन मार्क वाली संख्या पर हमें फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, छः का स्क्वायर माइनस वन हो जाएगा। तो छत्तीस माइनस एक कितना हो जाएगा, पैंतीस हमारा हो जाएगा, जो कि हमारा आंसर हो जाएगा। सबसे पहले हमने क्या किया, दो का स्क्वायर किया, उसके बाद में तीन का स्क्वायर किया, उसके बाद में चार का स्क्वायर किया, उसके बाद में पाँच का स्क्वायर किया, उसके बाद में छः का स्क्वायर किया। सबसे पहले हमने वन माइनस किया, उसके बाद में वन ऐड किया, उसके बाद में वापस वन माइनस किया, उसके बाद में वन ऐड किया और उसके बाद में वन माइनस किया। तो एक सीरीज आप देख पा रहे हो जिसमें टू थ्री फोर फाइव सिक्स का स्क्वायर चल रहा है। इसके अलावा minus one plus one minus one plus one, ये हमारी सीरीज चल पा रही है।
क्वेश्चन है आपका, एक दिन सूर्यास्त के समय ए बी आमने सामने खड़े हैं, यदि बी की परछाई ठीक उसके बाईं ओर पड़ रही है तो ए का मुंह है किस दिशा की ओर है? तो आप सभी जानते हैं सूर्यास्त के समय जो सूर्य होता है वो किस दिशा में होता है, पश्चिम दिशा में होता है, क्योंकि सूर्य का उदय पूर्व दिशा में होता है और वह अस्त पश्चिम दिशा में होता है। और यहाँ पर कहा गया है ए और बी है वो आमने सामने खड़े हैं, मतलब दोनों का मुंह है एक दूसरे की तरफ है। और आगे कहा गया है यदि बी की परछाई, बी की जो परछाई है वह ठीक ही बाईं ओर गिर रही है, तो यहाँ पर ए और बी को हमने यहाँ पर खड़ा कर दिया। जो ए की जो परछाई है, नहीं बी की जो परछाई है, बी के लिए कहा गया है उसके बाईं ओर गिर रही है। तो इसको हमने बाईं ओर परछाई को गिरा दिया। ये आपका बी है, ये ए है, इधर आपका सूर्य अस्त हो रहा है और इसकी जो किरणें आ रही है उससे बी की परछाई किस ओर गिर रही है, लेफ्ट साइड गिर रही है। तो आपसे पूछा गया है ए किस दिशा की ओर मुंह करके खड़ा है, तो ये आपको बताना है। तो आप सभी जानते हैं ये पूर्व दिशा होती है, ये पश्चिम दिशा होती है, ऊपर की ओर उत्तर दिशा होती है और नीचे की ओर दक्षिण दिशा होती है। तो जो बी का मुंह है वो तो नीचे की ओर है और ए का मुंह है ऊपर की ओर है। तो ऊपर की ओर ही कौन सी डायरेक्शन है, उत्तर दिशा है। तो ऑप्शन नंबर ए ए यहाँ पर हमारा करेक्ट हो जाएगा। जो ए है उसका जो मुंह है वह उत्तर दिशा की ओर होगा।
क्वेश्चन है आपका, यदि कल के बाद का दिन बृहस्पतिवार बोले तो गुरुवार है तो आज से 133 दिन बाद कौन सा दिन होगा, ये आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना है। तो ये आपका प्रेजेंट डे हो गया, उसके आगे कहा गया है कल के बाद, ये आपका आज हो गया, ये आपका कल हो गया और ये परसों का दिन हो गया। तो परसों के दिन क्या दिया गया है आपको, बृहस्पतिवार बोले तो गुरुवार आपको यहाँ पर दिया गया है। तो आज का दिन क्या हो जाएगा, इससे एक दिन पीछे जाएंगे तो बुधवार हो जाएगा और बुधवार से भी एक दिन पीछे जाएंगे तो मंगलवार हो जाएगा। मतलब वर्तमान का दिन क्या हो गया आपका, मंगलवार हो गया। और आज से आपको 133 दिन बाद कौन सा दिन होगा ये आपको बताना है। तो आप सभी जानते हैं सप्ताह में कितने दिन होते हैं, सप्ताह में दिनों की संख्या आपकी सात होती है। तो 133 दिन में अगर हमें सात का भाग देंगे तो रिमेनिंग दिन हमें पता लग जाएगा कि मंगलवार के आगे हमें कितने दिन जाना है, क्योंकि सात दिन आगे जाने पर ही वापस आपका मंगलवार ही आ जाएगा। तो सात का भाग देंगे तो सात का भाग सात एकम सात, बचा कितना आपका, कितना बचा, छः आपका बच गया, तीन लगाया तिरसठ हो गया, तो सात नाम में तिरसठ, मतलब पूरा पूरा भाग जा रहा है। और यहाँ पर आपका शेषफल कितना बच रहा है, जीरो बच रहा है। इस कारण से आपका जो वार है वो कौन सा वार हो जाएगा, आपका सिमिलर वार हो जाएगा। मतलब प्रेजेंट डे है वही दिन आपका 133 दिन के बाद आएगा। और कौन सा वार आएगा, मंगलवार आएगा, जो कि हमें ऑप्शन नंबर बी में गिवन है। तो बी हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा।